जिसको लगी इश्क की बीमारी उसे लगी 6 बच्चों की अम्मा भी कुंवारी।
ये सचिन के लिए है?
नहीं, सबके ही लिए है, क्योंकि आगे को रूल तो यही चलना है ना, बॉर्डर पार ही होना है ना प्यार तो।
मतलब सबके लिए है, रबुपुरा गांव में गदर जैसा माहौल है। एक पक्ष ऐसा है जो सीमा को सपोर्ट करता है और उनको भाभी कहता है। वहीं दूसरी भाभी जो है वो है mithilesh bhati, उनको lappu aunty, झींगुर आंटी भी कहते हैं, उनका भी सपोर्ट करता है एक गुट। लेकिन आज mithilesh bhati के समर्थन में उनकी दोस्त उतरी है, उनकी खास मित्र हैं जो हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले आपका नाम हम जानना चाहेंगे।
जी, मेरा नाम नीतू है, मैं भी आशा वर्कर हूँ और मिथिलेश दीदी की बेस्ट फ्रेंड हूँ मैं।
अच्छा, आप बेस्ट फ्रेंड हैं। अच्छा, जिस दिन ये वीडियो वायरल हुआ था उस दिन आप भी उनके स-, साथ में थी, क्या हुआ था?
जी, कुछ भी नहीं हुआ था, हम लोग तो आम लोगों की तरह ही गए थे, हमें ऐसा कुछ नहीं था। बस हल्ला था कि सीमा आई है पाकिस्तान से, हमने कहा चलो भाई हम भी चल रहे हैं, देख लेंगे सीमा को। लेकिन उस टाइम पर सिर्फ हमने किसी को ठेस पहुंचाने या किसी को बात नहीं की थी, वो तो हमने कह ही दिया था, है ना। और किसी को बुरा लगता है तो भैया ये उनकी आईडी है जो बुरा लग रहा है उनको, ये तो नॉर्मल भाषा है, गांव की नॉर्मल भाषा है। ये गांव के लोग तो चलते फिरते लोगों का भी नाम बिगाड़ के चलते हैं। और जो हमारे जो वकील साहब हैं उन्होंने ये पता है कितना अजीब लगा है, क्योंकि वो जो चार दिन की जो पाकिस्तान की लड़की है उसके सपोर्ट में खड़े होकर, और ना और ना मेरे क्या कहते हैं हिंदुस्तान की बेटी है उनकी, वो पाकिस्तान की बेटी नहीं है, अपनी हिंदुस्तान की बेटी को बेटी समझते हैं, उस पाकिस्तान की लड़की को।
आज आप अपनी दोस्त के सपोर्ट में आई हैं।
कुछ लोग कहते हैं कि पता नहीं सीमा से क्या प्रॉब्लम है हमें, हमें सीमा से कोई प्रॉब्लम नहीं है, कल को कुछ भी करती है वो, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमने सब कुछ द-, अ, सरकार के ऊपर छोड़ा हुआ था, लेकिन सरकार कर रही थी उस काम को, क्लीन चिट का इंतजार है हमें भी, लेकिन फिर भी जो हमारी, जो हमारे लोग हैं, हिंदुस्तानी लोग हैं, वो इतना सपोर्ट कर रहे हैं, अमित जानी जी कर रहे हैं, पिक्चर बना रहे हैं, गाने बना रहे हैं।
हम्म। तो अमित जानी का आज तो थीम सॉन्ग भी रिलीज हुआ है।
तो अमित जानी तो सबसे गलत कर रहे हैं ना, सबसे गलत तो वो ही कर रहे हैं। वो कितना फेमस कर रहे हैं उसको, क्यों कर रहे हो? क्लीन चिट मिल गई क्या अमित जानी को? हैं? अमित जानी ये कह रहे हैं कि पिक्चर एकदम बॉलीवुड पे हिट जाएगी, अगर हिट जाएगी वो तो वक्त बताएगा कितनी हिट जाएगी। और ये, ये सबसे बड़ा गलत जो काम कर रहे हैं ना अमित जानी, ये बिल्कुल गलत कर रहे हैं।
गलत कर रहे हैं। mithilesh bhati हैं, गीता भाटी भी हमारे साथ जुड़ गई हैं। अ, मिथिलेश जी, सबसे पहला सवाल, अमित जानी ने आज तो गाना भी रिलीज कर दिया अपनी फिल्म का, दावा कर रहे हैं फिल्म सुपर डुपर हिट होगी।
टाइम बताएगा उन्होंने वैसे कितनी फिल्म बना ली हैं जो सुपर सुपर हिट गई हैं, मेरी नज़र में तो एक भी नहीं है। और भी बहुत सारे प्रोड्यूसर हैं, वो क्यों नहीं आए? और seema haider ने तो उनको पहचानने से ही मना कर दिया कि ये तो धोखे से इंटरव्यू लेके गए हैं, मेरे पास तो आए नहीं हैं और मैं नहीं जानती किस वजह से बना रहे हैं। फिर भैया हिंदुस्तान की बेटियों के ऊपर बनाइए ना फिल्म।
अब गांव का क्या माहौल है? ये नोटिस आया नहीं आपके पास एपी सिंह के द्वारा?
जी नहीं, मेरे पास कोई नोटिस नहीं आया है। गांव का बढ़िया माहौल है, सपोर्ट में है सब लोग।
सपोर्ट में है। गीता जी, गांव का क्या माहौल देख रही हैं? और इधर अमित जानी ने गाना रिलीज किया, दावा कर रहे फिल्म सुपर डुपर हिट होगी।
भावना जी, गांव का माहौल बहुत अच्छा है और गांव का नहीं पूरे देश से और पूरे क्षेत्र से बहुत अच्छा माहौल है। लोग आ भी रहे हैं, समर्थन दे रहे हैं। कल भी जो बहुत संगठनों के समर्थन आए, करनी सेना भी ने भी दिया, आपको पता है, और अधिवक्ताओं ने भी हर देश के कोने से अधिवक्ताओं के कॉल आ रहे हैं कि हम लोग आपके साथ खड़े हैं, वो लोग गलत कर रहे हैं, एक अपराधी को प्रमोट करने का काम कर रहे हैं, उसको हम ऐसे अपने देश में इस तरह से जो है हमारी संस्कृति को कलंकित नहीं करने देंगे।
ठीक है, सीमा,
इस चीज को देख के मुझे एक बात याद आई, जिसको लगी इश्क की बीमारी उसको लगी 6 बच्चों की अम्मा भी कुंवारी।
क्या याद आ गया? हम्म, ये कोई फिल्म का डायलॉग है या आपने खुद तैयार किया है?
नहीं, ये मेरा ही डायलॉग है।
आपने अभी बैठे बैठे तैयार कर लिया है।
जी बिल्कुल।
एक बार और जरा उसको रिपीट करेंगी?
जिसको लगी इश्क की बीमारी उसे लगी 6 बच्चों की अम्मा भी कुंवारी।
ये सचिन के लिए है,
नहीं, सबके ही लिए है, क्योंकि आगे को रूल तो यही चलना है ना, बॉर्डर पार ही होना है ना प्यार तो।
मतलब सबके लिए है। आपको लग रहा है कि अब ये प्यार जो है वो बॉर्डर प्यार होगा?
ये कहीं ना कहीं अमित जानी जैसे कि फिल्म को आपने जो बताया ना, फिल्म और गाने को देखते हुए इनके मन में ये विचार आ गया, तो इससे किसी सचिन का, किसी और का, एक किसी का मतलब नहीं, एज ए शब्द है ये कि आने वाले टाइम को जो प्रमोट कर रहा है, जो हरकतें वो अमित जानी कर रहा है, इस तरह से लोगों को वो प्रेरित करना चाह रहा है।
जो फिल्म वो बना रहे हैं हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच में, उसको देखते हुए।
जी, हम्म, आपको ये डायलॉग आया। अच्छा अच्छा, क्या लग रहा है अभी गांव में जिस तरह से पाकिस्तान की तरफ, खासतौर पर पाकिस्तानी महिलाओं से बात करने का जो क्रेज यहाँ पे स्टार्ट हुआ है दूसरे ऐप के माध्यम से, पबजी है और भी तमाम सारे ऐप्स हैं, अभी इस्तेमाल कर रहे हैं लोग?
जी बिल्कुल, हाँ जी बिल्कुल कर रहे हैं, लेकिन ये गलत हो रहा है जो भी हो रहा है। मैं फिर भी कह रही हूँ एक बात कि सीमा को और सबको छोड़िए, अपने अपने घरों में फोकस कीजिए, अपने अपने घरों के बच्चों पे।
हम्म, हम्म, बच्चों का भविष्य बिगड़ रहा है, ये आप कह रही हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल, बच्चों पे ज्यादा फोकस करेंगे तो वो सबके लिए बेहतर रहेगा।
अच्छा नीतू जी, एक चीज आपसे जानना है, ये लप्पू और झींगुर जो शब्द है, अभी तक तो ये दोनों, मतलब दोनों बहनें आप बात कर रही थी, आपस में समर्थन में थे। आप मुझे बताइए कि गांव में इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल खासतौर में रबूपुरा गांव में किया जाता है?
जी अक्सर किया जाता है, चलते फिरते लोग एक दूसरे का नाम बिगाड़ते हैं, ये तो आम भाषा है। लेकिन ये हमारे क्या कहते हैं केपी सिंह ने फालतू में रगड़ा वो दिया, अच्छा खासा शांत हो जाता, ये सीमा का कोई इतना मैटर नहीं था, लेकिन फालतू में ही कूद गए वो कि अब मैं भी नंबर कमाऊंगा, मैं भी रहूंगा। लेकिन ये गलत है ना। अगर आप ये थोड़ा बहुत सीमा के लिए क्लीन चिट आ जाती, अपना आप हो जाता मामला ठंडा, लेकिन उनको भी पता नहीं क्या मिर्ची लगी, फालतू में कूद गए हैं कि मिथिलेश जी के तरफ केस करो। ये तो गलत किया ना उन्होंने। अब जब आपने गलत किया तो भैया मिथिलेश जी की तरफ भी बहुत लोग हैं।
एक खबर सामने आ रही है, मिथिलेश जी और गीता जी, मैं आपसे पूछना चाहूंगी। ऐसा कहा जा रहा है कि सीमा और एपी सिंह जी ने आप लोगों से कांटेक्ट करने की कोशिश की अलग-अलग माध्यमों से और कहा है कि अगर आप टीवी के माध्यम से या मीडिया के माध्यम से अगर आप माफी मांग लेते हैं तो समझौता हो जाएगा।
जी मैं क्यों माफ़ी मांगूंगी, मैंने कुछ गलत थोड़ी कहा, नॉर्मल शब्द हैं अपने, मैंने गाली थोड़ी दी है किसी को, बदतमीजी थोड़ी की है किसी से। नॉर्मल शब्द थे वो बोले, और वो भी मैंने सोच के नहीं बोले। जब बार बार माइक मुंह पे लगाया जा रहा था तो जो मन में आया मैंने वो कह दिया।
मान लीजिए आपसे अगर माफी के लिए बोला जाता है कि चलिए आपस में आप लोग सुलह कर लीजिए, कोई नोटिस नहीं होगा, कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी, तो क्या आप लोग माफी मांगेंगे?
मैंने तो कहा ना कार्रवाई करें, हम लोग तो कह रहे हैं, हम तो नोटिस का वेट कर रहे हैं। हमारे जो अधिवक्ताओं की इतनी बड़ी फौज वो सब, अ, वेट कर रही है। लेकिन एक बात बताओ, जो अभद्र भाषा हमारे एक, एक, एक छोटा सा सवाल भी है मेरा, वैसे हमारे सुप्रीम कोर्ट के अधिवक्ता है ना एपी सिंह, बड़ी अजीब बात है, लेकिन इसको जो जमानत मिली है seema haider को, वो तो जेवर से मिली है, वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से भी नहीं मिली, वो हमारे जेवर के कोर्ट से मिली है। यहाँ वो उनका क्या काम, वो यहाँ आके सुप्रीम कोर्ट का एक लॉयर यहाँ आके केस लड़ता है क्या? इतने नीचे आने की क्या जरूरत है, इतने ऊपर से उतर के? और उन्होंने जो अभद्रता और जो अमर्यादित, मैंने सीखा भी एपी सिंह से है ये शब्द, अमर्यादित भाषाओं का इस्तेमाल हमारी माता सीता के लिए किया। वो कहते हैं कि वो प्यार में आई सीता माता, वो वीजा लेके थोड़ी आई, शर्म आनी चाहिए। जो देश की महिलाओं के लिए अमर्यादित शब्द बोले गए उन पे माफी कितनी बार मांगेंगे वो?
ठीक है,
जो टारगेट करके पर्सनली।
तो आप दोनों बहनें किसी भी तरह की कोई माफी नहीं मांगेगी, कार्रवाई करने के लिए तैयार हैं?
जी बिल्कुल, हम तो कह रहे हैं वो नोटिस भेजें, हम तैयार हैं, हम कोई माफी नहीं।
आपको लगता है कोई गलती नहीं हुई तो किसी तरह की माफी नहीं मांग के सुलह नहीं करनी चाहिए।
जी बिल्कुल, हमने कुछ गलत किया ही नहीं है। मैं तो अब भी कह रही हूँ, मैं तो स्टार्टिंग से ही कह रही हूँ।
और अमित जानी जो फिल्म बना रहे हैं वो क्या कैसा मैसेज देना चाहते हो गांव में, इसको लेकर क्या चर्चा है?
अमित जानी जी दे रहे हैं मैसेज के भैया अब प्यार जो भी करेगा वो बॉर्डर पार करेगा, डोलियां बॉर्डर पार से आएंगी। और बच्चों को देखो कैसी कैसी डोलियां आएंगी। फिर वो ही शब्द हैं कि जिसको लग जाएगी इश्क की बीमारी उसे लगेगी 6 बच्चों की अम्मा भी कुंवारी, तो लाएंगे सब लोग।
ठीक है, आ, आप बताइए गांव में अभी क्या माहौल चल रहा है, किस तरह से आपस में घर परिवार में क्या चर्चा होती है?
गांव में ठीक चल रहा है माहौल, सब कुछ अच्छा चल रहा है, लेकिन अब जब मिथिलेश दीदी पे बात आई है तो अब सीमा को भूल मिथिलेश दीदी के पीछे है, और मिथिलेश दीदी का पीछा एंड तक नहीं छोड़ेंगे हम लोग, चाहे कुछ भी कोई कर ले। और ये जो लग रहा है कि गलत बोला है ना, इनकी तो नॉर्मल भाषा ही है, है ना।
ठीक है, तो ये दोस्त हैं, बेस्ट फ्रेंड है mithilesh bhati की, जो आज समर्थन में उतरी हैं। और दोनों बहनों का खास तौर पे कहना है कि एपी सिंह की तरफ से अब तक नोटिस नहीं प्राप्त हुआ है और अगर नोटिस मिलता है तो उस पर कार्रवाई की जाएगी, हम भी कार्रवाई करेंगे, लेकिन किसी भी तरह की कोई माफी सीमा और सचिन से नहीं मांगी जाएगी क्योंकि इन्होंने कोई गलती नहीं की है। कैमरा पर्सन तनवीर के साथ भावना किशोर, Times Nownavbharat के लिए।